इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं चीन की। चीन की इकॉनमी खतरे की घंटी बजा रही है। हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं। चीनी गवर्नमेंट के इकॉनमी को ठीक करने के लिए उठाए जा रहे स्टेप्स का कोई भी असर होता नजर नहीं आ रहा और अब चीन की इकॉनमी को एक और रेड सिग्नल मिला है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि वो रेड सिग्नल कौन सा है जो चीन की डूबती अर्थव्यवस्था का सच बता रहा है। चीन के the general administration of customs ने जैसे ही साल 2023 के एक्सपोर्ट इंपोर्ट का डेटा पब्लिश किया, दुनिया के इकोनॉमिकल वर्ल्ड में खलबली मच गई। चीन को लेकर जिस बात की आशंका, जिस बात का डर दुनिया भर के इकोनॉमिस्ट पिछले कई सालों से जता रहे थे, वो आखिरकार सच साबित हो गया। तो आखिर चीन के कस्टम डिपार्टमेंट ने ऐसा कौन सा सनसनीखेज डेटा जारी कर दिया है? ये डेटा है साल 2023 के इंपोर्ट एक्सपोर्ट का। देखिए, यह है वो डेटा। इस डेटा में साल 2023 में चीन के सारे इंपोर्ट एक्सपोर्ट का लेखा जोखा। ये डेटा बताता है कि जनवरी 2023 से दिसंबर 2023 तक करीब करीब 59.36 मिलियन अमेरिकी डॉलर का इंपोर्ट एक्सपोर्ट हुआ है। इसमें जो एक्सपोर्ट का आंकड़ा है वो 33.8 मिलियन यूएसडी है, जबकि इंपोर्ट जो है वो 25.5 मिलियन अमेरिकी डॉलर्स का है। लेकिन हंगामा तो मचा चीन के एक्सपोर्ट डेटा पर, जो कि है 33.8 मिलियन अमेरिकी डॉलर्स का। तो एक्चुअली साल 2023 का चीन का ये एक्सपोर्ट डेटा पिछले सात साल के एक्सपोर्ट डेटा में सबसे कम है। इसका मतलब यह हुआ कि साल 2023 में चीन से होने वाला एक्सपोर्ट पिछले सात साल यानी साल 2016 से अब तक का सबसे कम हुआ है। सीएनबीसी की इस रिपोर्ट को देखिए। सीएनबीसी ने विंड इंफॉर्मेशन के हवाले से बताया है कि साल 2023 में चीन का एक्सपोर्ट 2016 से अब तक 4.6% गिर गया है। यह रिपोर्ट दुनिया भर के बड़े अखबारों और बिजनेस न्यूज की हेडलाइंस बन गई है। तो दोस्तों, सवाल उठता है कि चीन के एक्सपोर्ट का पिछले सात साल की तुलना में 4.6% गिरना आखिर इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, इतना अहम क्यों है? क्यों यह बताया जा रहा है कि चीन की इकॉनमी के लिए बहुत बड़ा झटका है? इसे समझिए। चीन दुनिया की फैक्ट्री कहलाता है, दुनिया का मैन्युफैक्चरिंग हब कहलाता है। अपनी इंडस्ट्रीज के साथ साथ ये दूसरे देशों की बड़ी कंपनियों का भी प्रोडक्शन हब है। सेफगार्ड ग्लोबल की रिपोर्ट बताती है कि ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग का 28.4% चीन के पास है। लेकिन यही रिपोर्ट यह भी बता रही है कि भले ही चीन 2023 में भी सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरर था, लेकिन इसका परसेंटेज कम होता जा रहा है। पिछले कुछ सालों में हालात बदलने लगे हैं। कोरोना के बाद इसमें और तेजी आई। चीन में प्रोडक्शन प्लांट धड़ाधड़ बंद होने लगे। दुनिया की कई बड़ी कंपनीज ने चीन की पॉलिसीज से तंग आकर अपने अपने प्लांट यहां बंद कर दिए हैं और यहीं से शुरुआत हुई चीन के प्रोडक्शन के कम होने की, जिसका रिजल्ट जो है आपको एक्सपोर्ट के सात साल बाद सबसे निचले स्तर तक पहुंचने का हुआ है। और इसके इंडिकेशन पहले ही नजर आने लगे थे। सीएनएन की अगस्त 2023 में छपी रिपोर्ट देखिए। ये रिपोर्ट जुलाई 2023 के एक्सपोर्ट डेटा पर थी, जिसमें बताया गया था कि पिछले साल की तुलना में जुलाई में चीन का एक्सपोर्ट 14% गिर गया था। दिसंबर 2023 में एक्सपोर्ट के गिरने की खबर वॉल स्ट्रीट जर्नल ने भी पब्लिश की थी। इसमें एक और बड़ा फैक्ट है, चीन का एक्सपोर्ट और भी गिर जाता अगर रूस और ब्राजील का चीन से होने वाला इंपोर्ट कम होता, जैसे दुनिया के कई दूसरे देशों का हो चुका है। चीन के जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ कस्टम के आंकड़ों के हवाले से पब्लिश हुई ट्रेडिंग इकोनॉमिक्स की इस रिपोर्ट को देखिए। रिपोर्ट बताती है कि 2023 में चीन से रूस और ब्राजील को किया गया एक्सपोर्ट बढ़ा है, लेकिन जापान को किया एक्सपोर्ट 7.3% घट गया है। इसी तरह साउथ कोरिया को 3.1%, ऑस्ट्रेलिया को 12.4%, ताइवान को 3%, अमेरिका को 6.9% और यूरोपियन यूनियन को 1.9% और आसियान देशों को 6.1% कम एक्सपोर्ट किया गया है। इसका सीधा मतलब है कि चीन में बने सामानों की डिमांड जो है वो कम हो रही है और चीन के लिए ये बड़े खतरे का सिग्नल है। दरअसल चीन की जो इकॉनमी है ना, वो एक साथ कई संकट से जूझ रही है, एक साथ कई मोर्चों पर जूझ रही है। इसमें एक बड़ा संकट है फैक्ट्रियों का बंद होना। अच्छी टेक्नोलॉजी, सस्ते मजदूर और इन्वेस्ट के अच्छे माहौल की वजह से भी चीन में एक समय दुनिया के सभी दिग्गज कंपनियों ने अपना प्रोडक्शन हाउस या मैन्युफैक्चरिंग हाउस कह लें, इसको खोला। इसके साथ ही चीन की भी कंपनियों ने अपने काम को जबरदस्त तरीके से एक्सपैंड किया। इससे न सिर्फ प्रोडक्शन बढ़ा, लेकिन अब एक और फायदा हुआ रोजगार में। चीन के लोगों को काम मिला, चीन के लोगों में एम्प्लॉयमेंट बढ़ी। लेकिन अब हालात बदल रहे हैं। आपको पता है कि चीन ने पिछले साल जून के बाद से देश की बेरोजगारी दर का जो आंकड़ा है उसके जारी करने पर रोक लगा दी है। सवाल यही है कि क्यों? उसकी वजह है चीन में लगातार बढ़ती बेरोजगारी। चीन में पिछले साल जून तक बेरोजगारी दर रिकॉर्ड 21.3% तक पहुंच चुकी थी। ये उन लोगों का डेटा था जो 16 से 24 साल की उम्र के थे। अब आपको पिछले साल के कुछ मीडिया रिपोर्ट्स दिखाता हूं। निक्की एशिया की एक खबर देखिए। टिकटॉक की पेरेंट कंपनी ने 1000 जॉब कट की तैयारी की। सीएनबी की इस खबर को देखिए। चीन की दिग्गज कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी नियो ने 10% जॉब कट का ऐलान कर दिया था। इसी तरह फोर्ड ने 1300 लोगों को नौकरी से निकाल दिया। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लिंक्डइन ने भी 700 लोगों को नौकरी से छुट्टी दे दी। मैंने तो ये सिर्फ दो चार एग्जांपल्स ही दिए हैं, लेकिन जरा गूगल आप सर्च करेंगे तो देखेंगे कि ऐसी सैकड़ों कंपनीज हैं जिन्होंने चीन में जबरदस्त जॉब कट्स की हैं। तो इसका असर क्या हुआ? बेरोजगारी बहुत ज्यादा बढ़ गई। बंद होने वाली कंपनीज के लेबर फोर्स ने इसमें और ज्यादा बेरोजगारी में इजाफा कर दिया। तो यही वजह है कि चीन ने अब एम्प्लॉयमेंट से जुड़े जो डाटा है, जो अनएम्प्लॉयमेंट से जुड़ा डाटा है, उस डेटा को पब्लिश करने पर ही रोक लगा दी। न रहेगा बांस, न बजेगी बांसुरी, न चीन का अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा सामने आएगा, न बवाल मचेगा और न चीन को उन सवालों पर जवाब देने पड़ेंगे। तो लगातार खराब होती अर्थव्यवस्था और बढ़ती बेरोजगारी ने चीन के लोगों की जिंदगी जो है वो दुश्वार कर दी है। रिपोर्ट्स बता रही हैं कि बद से बदतर होते हालात की वजह से चीन के लोग अमेरिका समेत दूसरे देशों में पनाह लेने के लिए भाग रहे हैं। लिटरली रेडियो फ्री एशिया की इस रिपोर्ट में यूनाइटेड नेशंस के हवाले से बताया गया है कि 2022 के बीच से एक लाख सोलह हजार आठ सौ अड़सठ चीनी दुनिया के दूसरे देशों में असाइलम लेने पहुंचे हैं। इनमें से सैकड़ों हजार चीनी तो बेहद खतरनाक रास्तों से भागकर अमेरिका के बॉर्डर पर पहुंचते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि चीन के हालात कितने खराब हो चुके हैं। दोस्तों, चीन की इकॉनमी को लेकर एक बड़ा प्रेडिक्शन भी आज ही आया है। दुनिया की बड़ी न्यूज एजेंसी है रॉयटर्स, उसने चीन की इकॉनमी को लेकर एक सर्वे कराया है और इस सर्वे का जो रिजल्ट आया है वो चीन के लिए अच्छा मैसेज नहीं दे रहा है, बहुत खराब मैसेज दे रहा है। ब्लूमबर्ग की इस रिपोर्ट को देखिए, हेडलाइन है China holds key rate as economic prepares for difficult year. तो आखिर में भाई ब्लूमबर्ग जो है ऐसा क्यों कह रहा है कि चीन के लिए डिफिकल्ट ईयर यानी मुश्किल वाला साल आ गया है। एक्चुअली रॉयटर्स ने दुनिया के अट्ठावन बड़े इकोनॉमिस्ट के साथ एक सर्वे किया था। दुनिया के अट्ठावन इकोनॉमिस्ट शामिल थे, बड़े शामिल थे इसमें। इस सर्वे से जो रिपोर्ट तैयार हुई वो बताती है कि साल 2024 भी चीन के लिए अच्छा साबित नहीं होने वाला है। 2024 में चीन की इकोनॉमिक ग्रोथ कम होकर 4.6% पर पहुंच जाएगी। दोस्तों, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि चीन भारी कर्ज से दबा हुआ है, उस पर एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों तरह के डेब्ट्स हैं। चीन पर 47.5 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर का डेब्ट है। अब आपको चीन के लोकल डेब्ट के बारे में बताता हूं। रॉयटर्स की रिपोर्ट बताती है कि 2022 तक चीन का जो लोकल डेब्ट था वो 12.58 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर्स पहुंच चुका था और जो कि लगातार बढ़ रहा है, कम होने का नाम नहीं ले रहा है। यानी चीन को किसी तरफ से भी राहत नहीं मिल रही है। दुनिया भर में उसके बांटे हुए कर्ज फंसते नजर आ रहे हैं, वो खुद भी कर्ज में डूब रहा है। Belt and road initiative project सवालों के घेरे में है और उसकी इकोनॉमी की हालत लगातार बिगड़ रही है। तो ऐसे में चीन के सामने चुनौती बढ़ गई है अब, और ये चुनौती आगे आने वाले वक्त में और ज्यादा बढ़ने वाली है क्योंकि कंपनियां वहां से निकल रही हैं। जापान की कंपनी, साउथ कोरिया कंपनी, अमेरिकी कंपनीज, मतलब जिसको जहां मौका मिल रहा है वो China से भाग रहा है भाई, कंपनी अपनी बंद करके।
तो दोस्तों, आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए, और जिन लोगों ने अभी तक Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई आपसे प्रार्थना है कि चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि ऐसे ही डिफेंस और जियोपॉलिटिक्स से जुड़ी खबरें आप तक फौरन पहुंचती रहें। और साथ में बेल आइकॉन प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि अगर बेल आइकॉन प्रेस रहेगा तो जैसे ही इधर से मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा उसकी जो नोटिफिकेशन है वो आप तक फौरन पहुंच जाएगी। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।